जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप सबको INDIA MY JAAN पर स्वागत है। दोस्तों आज मैं इस वीडियो में दो टॉपिक पर बात करने वाला हूं। पहला टॉपिक होगा उत्तराखंड और चाइनीज आर्मी के ऊपर और दूसरे हिस्से में मैं राफेल और Kashmir की बात करूंगा। आप सब जानते हैं लद्दाख में पिछले एक डेढ़ साल से भारत और चीन के बीच विवाद है। हालांकि कुछ कुछ एरिया है जैसे पैंगोंग या फिर गलवान, वहाँ से दोनों देशों की सेनाएं पीछे हट गए हैं, लेकिन आज भी ऐसे एरिया है जहाँ पर दोनों देशों की सेनाएं आमने सामने खड़े हैं और विवाद कभी भी बढ़ सकता है। लेकिन अब जो न्यूज़ है वो उत्तराखंड को लेकर है। मीडिया रिपोर्ट के हिसाब से उत्तराखंड में तकरीबन पाँच किलोमीटर तक सौ के करीब चीनी सेना भारत की सीमा के अंदर आकर कुछ हमारे छोटे मोटे इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह करने की कोशिश भी की है। आज मैं आपको मैप के जरिए बताऊंगा वो एरिया कहाँ है और क्या-क्या हुआ है। इसके साथ, अ, वीडियो के सेकंड पार्ट में मैं Kashmir और राफेल की बात करूंगा। आप सब जानते हैं दो तीन दिन पहले Kashmir में इंडियन एयरफोर्स ने एक एयर शो किया था और उस एयर शो में हमारे फाइटर जेट, हेलीकॉप्टर और एयरफोर्स के कमांडो या फिर जवान शामिल हुए थे और वहाँ के जो लोकल लोग थे वो भी काफ़ी पसंद किए थे। लेकिन दोस्तों अब सवाल उठ रहा है, इंडियन एयरफोर्स अपना सबसे बेस्ट राफेल फाइटर एयरक्राफ्ट को क्यों Srinagar के एयर शो में नहीं भेजा? आज मैं दोस्तों ये दो टॉपिक पर डिटेल्स में बात करूंगा। जानने के लिए आप आखिर तक के वीडियो को देखते रहिए और ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। दोस्तों आप थ्री डी मैप में देखते हैं जो उत्तराखंड का Barahoti कहाँ है और ये सब घटना जो घटा है वो कहाँ घटा है। दोस्तों आप देखिए ये रहा Barahoti वाला एरिया। मैं आपको थोड़ा इस एरिया को जूम करके दिखा लेता हूँ, फिर बाकी ये पर आऊँगा, बाकी उसके आसपास क्या है और चाइना का बॉर्डर यहाँ से कितना दूर है आपको सब दिखाऊंगा। यहाँ से आप देख सकते हो यहाँ पर कुछ घर वगैरह दिख रहा है, शायद, अ, गांव है आसपास में और लोग भी रहते हैं और इंडियन आर्मी का छोटा मोटा कैंप भी हो सकता है। आप इधर देख पा रहे होंगे, अगर इसे जूम कर दूं तो आपको थोड़ा घर वगैरह या फिर ये इंडियन आर्मी का कैंप हो सकता है, मुझे कंफर्म नहीं है, लग तो रहा है शायद ये इंडियन आर्मी का छोटा मोटा कैंप हो सकता है। और आप देख सकते हो यहाँ पर छोटा bridge भी है, अगर मैं इसे जूम कर लूँ तो। और मैं आपको बता दूं ये कोई बहुत सीक्रेट इन्फॉर्मेशन नहीं है, क्योंकि बहुत सारे दोस्तों का एतराज़ होता है कि मैं क्यों ये सब एरिया को दिखा रहा हूँ। ये गूगल मैप से आपको आसानी से मिल जाएगा। और जो मिलिट्री, अ, सैटेलाइट है या फिर जो करंट, अ, फोटो वगैरह है वो काफ़ी अलग होता है। अब जो रिपोर्ट है सौ के करीब चाइना की सेना वाले आकर और ये सब एरिया में थोड़ा बहुत इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचाकर वो फिर वापस चले गए हैं। लेकिन गवर्नमेंट का कहना है कि जो उत्तराखंड का गवर्नमेंट का है वो उनका कहना है कि ऐसा कुछ भी हो, हुआ नहीं है। अगर बात करें तो ये जो एरिया है उत्तराखंड का ये बहुत सालों से शांत था। हालांकि नाइनटीन फिफ्टी फोर या फिर, अ, नाइनटीन सिक्सटी टू में इस एरिया में जंग हुआ था और दो हज़ार अठारह डोकलाम टाइम में भी इस एरिया में चीन सेना थोड़ा घुसने की कोशिश की थी। अगर बात करें तो, 2021 में जून जुलाई में खबर था कि चीनी सेना जो अपर साइड है, मतलब Barahoti के जो अपोजिशन है उनके एरिया में थोड़ा अपना सेना वगैरह बढ़ा रहा है या फिर एयर स्ट्रिप वगैरह डेवलप किया है। हालांकि बड़ा एयरबेस नहीं, लेकिन छोटा मोटा हेलीकॉप्टर वगैरह लैंड करने के लिए एयर स्ट्रिप डेवलप कर रहा है। भारत भी काम कर रहा है, भारत ऐसा नहीं कि भारत भी चुप बैठा है, भारत भी इस एरिया में एयर स्ट्रिप डेवलप कर रहा है, ताकि कर चुका है ताकि ए एन थर्टी टू या फिर Chinook जैसे हेलीकॉप्टर वहाँ पर लैंड हो पाए। अब मैं आपको थोड़ा इस एरिया को और थोड़ा जूम आउट करके बताता हूँ आसपास में क्या है और चीनी सेना कहाँ से आया है। ये जो व्हाइट वाला एरिया आप देख पा रहे हो, ये चाइना का उस, उस साइड चाइना है और इस साइड इंडिया है। मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ थोड़ा ये करके, बाकी फिर आपको बताता हूँ चाइना वाले कैसे आए हैं। और ये इस एरिया ना, यहाँ से जो फेमस नंदा देवी नेशनल पार्क है वहाँ से आ, कुछ किलोमीटर दूर जाओगे तो ये Barahoti एरिया आएगी। अब मैं आपको दोस्तों बताता हूँ कैसे चीनी सेना ये Barahoti तक आए हैं और एक जो मुझे डिमेरिट लगता है उससे भी मैं आपको बताऊंगा। देखिए ये जो आए हैं ये तुनलुजा तुंजुनला पास के थ्रू आए हैं। तुंजुनला पास इस एरिया को कहते हैं। अगर मैं इसे घुमाकर चाइना के साइड ले जाता हूँ आप अच्छे से समझ पाओगे। उम्मीद है, मुझे लग रहा है कि अब आपको सही से दिख रहा होगा। ये देखिए, ये जो बाला एरिया है ये है चाइना, ये है इंडिया। आप देख पा रहे होंगे चाइना के साइड में रोड है बॉर्डर की तरफ, आप देख पा रहे होंगे। तो यहाँ से एक रोड गया है इधर तक और यहाँ से एक रोड आया है बिल्कुल नीचे वैली की तरफ आया है। शायद ये चीन के कुछ बेसिस वगैरह हो सकता है। लेकिन इंडिया के साइड पे आप देखो कोई रोड नहीं है। इधर से लगभग चार पाँच किलोमीटर तक जो भी एरिया है रोड नहीं है। ऐसा नहीं है कि इस एरिया पे बिल्कुल इंडिया का इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ख़राब है, लेकिन आप सब जानते हैं हमारा एक फेमस पॉलिसी था, अगर हम बॉर्डर पे रोड अच्छा बनाएंगे तो चाइना वाला उस रोड का इस्तेमाल करके हमारी सीमा के अंदर आ जाएंगे। लेकिन हम ऐसे कभी क्यों नहीं सोचे, रोड तो चाइना की तरफ भी होगा तो हम भी तो चाइना की तरफ जा सकते हैं। मतलब <laughs> मुझे हंसी आता है इस लॉजिक के ऊपर। लेकिन अभी भी हमारा जो बी आर ओ है वो बहुत अच्छा काम कर रहा है, लेकिन उतना भी आ, मतलब हंड्रेड परसेंट नहीं है कि हम सीमा तक आ, रोड बना है। हालांकि ये जो एरिया है पाँच दस किलोमीटर पीछे है, तो मुझे उम्मीद है जो मेन सिटी है वहाँ तक तो अच्छा रोड होगा, लेकिन वहाँ से अगर आप बॉर्डर तक आओगे, जो पाँच दस किलोमीटर वाला एरिया है वहाँ तक अच्छा फैसिलिटी उस एरिया में नहीं है, आपको पैदल आना होगा। इसी वजह से वो सब जो चाइनीज़ सैनिक वो अपना गाड़ी वगैरह नहीं लाए थे, घोड़े पे बैठकर ही आए थे, क्योंकि रोड का सिस्टम अच्छा नहीं है। तो दोस्तों अब आपके मन में सवाल होगा तो अब हम क्या करेंगे, क्या चीन को ऐसे ही करने देंगे जो कर रहा है? देखिए, या फिर हमारे पास कुछ ऑप्शन है। देखिए ये हमारा गलती है, हमें आज़ाद होने के बाद या फिर 1962 जंग के बाद ये जो बॉर्डर वाला मुद्दा है चीन के साथ, हमें उसे सॉल्व कर देना चाहिए था, या, या तो शांतिपूर्ण तरीके से या फिर जंग के तरीके से। लेकिन हम ऐसे कभी किए नहीं। हमें तो आप सब जानते हैं शांति का कीड़ा बहुत ज़्यादा कटता है, हम अपनी जो सही पोजीशन को ठीक से हम रख नहीं पाते हैं। डर रहता है कि अगर हम कुछ करें तो सामने वाला नाराज़ हो जाएगा या फिर जंग हो जाएगा वगैरह वगैरह। मतलब दुनिया का शांति का ठेका हम ही ले रखे हैं। तो अगर हम पिछले 20 साल देखेंगे, ट्रेड के जरिए हम चाइना को मिनिमम 200-300 बिलियन डॉलर फ़ायदा पहुंचाए हैं। अगर चाहते तो तब कोई हमारा सीमा को लेकर एक अच्छा डील कर सकते थे, लेकिन किए नहीं। अब अगर चाइना वाले यहाँ आए हैं तो ऐसा मत आप समझिए कि भारत चुप बैठा होगा। इंडियन आर्मी वाले भी उस साइड जाते हैं और बहुत बार जाते हैं, लेकिन आप सब जानते हैं चाइना वाले तो वो बताते नहीं हैं। और हमारे यहाँ डेमोक्रेटिक कंट्री है, यहाँ पर जो भी होता है सारे कुछ मीडिया में आ जाता है। जैसे आप चाइनीज जो गलवान में सैनिक मरे थे वो एग्जाम्पल आप ले लो। पहले बताया कि कोई मरे नहीं, लेकिन एक साल बाद बताया कि हमारा पाँच मरे हैं। वो पाँच थे या फिर पचास थे कौन जानता है, कोई तो चेक करके नहीं बता पाएगा। ऐसा ही सिस्टम है। और भारत और चीन के विवाद आप ऐसा मत समझिए कि कुछ सालों में या फिर कुछ दिनों में ये सॉल्व हो जाएगा। ऐसा चीज़ होता रहेगा। जैसे Kashmir में पाकिस्तान के साथ हमारा आए दिन गोलीबारी होता है होता है और कुछ हमारे जवान शहीद होते हैं। आप अब आदत डाल लो, भारत और चीन के साथ भी सीमा पर ऐसा ही होने वाला है। वो एरिया सिर्फ लद्दाख होगा या फिर Uttarakhand होगा या फिर अरुणाचल प्रदेश होगा या फिर टोटल सीमा पे होगा, ये कुछ कह नहीं सकते हैं। ये एक नया गेम है और ये लंबा देर तक चलेगा और बड़ा जंग तो कोई देश करेगा नहीं, लेकिन ऐसे छोटा मोटा घटना हमेशा होता रहेगा। अब मैं Kashmir और राफेल के ऊपर आता हूँ।
दोस्तों, इंडियन एयरफोर्स Kashmir Srinagar में Rafale Fighter Jet को ना भेजने के पीछे दो तीन कारण है, मैं अब आपको एक एक करके बताता हूँ। देखिए, Srinagar Dal झील के ऊपर जो हो रहा था वो एयर शो था, कोई वार गेम नहीं था। वार गेम में आपको क्या करना होता है कि आपके पास जितने भी बेस्ट हथियार है या फिर आपके पास जो भी बेस्ट टेक्नोलॉजी है उसे आप टेस्ट करते हो, ताकि ओरिजिनल जंग के टाइम में वो कैसे अच्छे तरीके से काम कर सकते हैं, क्योंकि जितना प्रैक्टिस आप करोगे जंग के टाइम में आपको उतना एडवांटेज मिलेगा। लेकिन एक एयर शो में ऐसा नहीं होता है। एयर शो में आप सिविलियन को ये दिखाते हो कि हमारा एयरफोर्स कितना ताकतवर है, या फिर आपका जो यूथ है उसे इंस्पायर करते हो कि ताकि वो एयरफोर्स या फिर इंडियन आर्मी में ज्वाइन करे। तो इसी वजह से कोई एयर शो में अगर राफेल एयरक्राफ्ट नहीं गया तो कोई ये बहुत बड़ी वजह नहीं है। दूसरा वजह ये है, राफेल एयरक्राफ्ट नया है, अब सिर्फ एक साल हुआ है और सारे एयरक्राफ्ट भारत भी आए नहीं है, और हमारा जो दो स्क्वाड्रन होगा वो अभी तक पूरा नहीं हुआ है, और अभी भी चीन के साथ हमारा सीमा पर विवाद है। जब हमारे पास सफिशिएंट नंबर नहीं है तो कैसे हम तीन चार राफेल को एक एयर शो के लिए भेज दें। हाँ ठीक है, वो ज़्यादा दिन तक नहीं जाएंगे, फिर भी फिर भी जब आपकी बॉर्डर पर शांति नहीं है तो आप ऐसे कोई एयर शो में भेज नहीं सकते हो। तीसरा कारण आ जाता है कि राफेल बहुत कॉस्टली है और राफेल को पर आवर या फिर एक सटी के लिए बहुत पैसा भी खर्चा होता है। अगर आपके लिए ज़्यादा ज़रूरत नहीं है या फिर आपको दुश्मन देशों को एक स्ट्रॉन्ग मैसेज देने की ज़रूरत नहीं है तो फिर आप ऐसे सिचुएशन में राफेल को जितना कम उड़ाओ उतना ही अच्छा है। दोस्तों, ये दो तीन वजह थे जिस वजह से हमारा राफेल Srinagar के एयर शो में नहीं गया, और मैं इसे कोई बहुत बड़ा वजह नहीं देखता हूँ। और जो भी हमारा परफॉर्मेंस हुआ था उस दिन इंडियन एयरफोर्स का, तब जो वहाँ लोकल लोग थे, खासकर जो यूथ थे, वो काफ़ी पसंद किए थे और ज़्यादा नंबर पर भी वहाँ मौजूद थे, जो एक पाकिस्तान के लिए बड़ा झटका है। दोस्तों, आप ये दो टॉपिक को अब अच्छे से समझ गए होंगे।
आप इस टॉपिक पर क्या राय देना चाहते हो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताइए। और ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करने के साथ साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब बटन के पास जो बेल आइकन है उसे प्रेस करिए ताकि आगे आप मेरा आने वाले वीडियो को मिस ना कर सके। दोस्तों रुकता हूँ, बहुत जल्द और एक नया टॉपिक के साथ मिलूंगा। नमस्कार, जय हिंद।